Hello friends, welcome back to my channel. स्वागत है आप सभी का मेरे सुपर लोकगीत चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं नाभि लाइन से आप कैसे जान सकते हैं कि आपकी जो आने वाली संतान है वो एक बेटा होगा या एक बेटी होगी, क्योंकि ये जो लक्षण है हमें काफ़ी हद तक सही साबित देखने को मिला है और ये लक्षण हम आपके साथ भी शेयर कर रहे हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साइड में ऑल को प्रेस करें हमारी इसी तरह की प्रेगनेंसी से रिलेटेड हर वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए। जब भी कोई गर्भवती महिला होती है तो उसके मन में एक जिज्ञासा तो होती है, साथ में ये भी एक खुशी होती है कि उसके आने वाली संतान क्या है, एक बेटा है या बेटी, वो उसके मन में ज़रूर रहता है। हर किसी गर्भवती महिला की इच्छा होती है जानने की कि आने वाली संतान क्या है, लेकिन ये तो 9 महीने के बाद ही पता लगता है। उससे पहले तो आप एक जिज्ञासा को कम ही कर सकते हैं और अपनी तसल्ली के लिए इन लक्षणों को आप देख सकते हैं। तो सबसे पहले लक्षण की बात करते हैं। देखो, अगर आपको चौथा मंथ चल रहा है, ठीक है, चौथे मंथ से आपको देखना है आपकी जो पेट है उसकी जो नाभि लाइन है वो किस प्रकार की है, कैसी आपको दिख रही है। अगर आपकी जो नाभि लाइन है वो नीचे से, जैसे चौथा महीना चलता है तो थोड़ा थोड़ा दिखाई देता है, ज़्यादा नहीं दिखती है वो, लेकिन छठवें महीने पे पूरी तरीके से वो दिखने लग जाती है। आपकी नाभि लाइन अगर नीचे से देखो काली है, बिल्कुल काली है और चौड़ी है और एकदम सीधी है बिल्कुल, यहाँ आपका नाभि बटन है नीचे से लेकर के आपकी यहाँ नाभि बटन है वहाँ तक सीधी है बिल्कुल, और नाभि के ऊपर से वो आपको तिरछी दिख रही है, टेढ़ी सी आपको दिखेगी, वो भी कलेजा तक, ठीक है, कलेजा जहाँ होता है वहाँ तक दिखेगी। अगर इस तरह की आपकी अब नाभि लाइन दिखती है तो आप मान लीजिए कि ये बेटा होने का लक्षण होता है। और अगर आपकी नाभि लाइन नीचे से ऊपर तक एकदम पतली जा रही है और आपकी सीधी जा रही है तो ये एक लड़की होने का साइन माना जाता है। ऐसी स्थिति में आपने एक बेटे को ही कंसीव किया हुआ है, क्योंकि ये जो लक्षण है काफ़ी ओल्ड वाइफ महिलाओं ने सही साबित बताया है हमें, तो हमने आपके साथ शेयर किया। दूसरा, अगर आपकी जो नाभि बटन है वो बहुत ज़्यादा दिखाई देने लगा है, पाँचवें महीने से आपको बहुत ज़्यादा आपका नाभि बटन दिख रहा है, और आप देखो जैसे कई महिलाओं का आप देखा होगा कि जो सूट पहनती हैं या टी शर्ट डालती हैं तो उसमें से अपने आप ही वो दिखने लग जाता है दूर से ही, जब पेट उसका भारी हो जाता है, यानी कि पाँचवें छठवें महीने पर जब चला जाता है उस टाइम पर वो अपने आप दिखता है। तो अगर ऐसा आपके साथ भी हो रहा है तो आप भी समझ सकते हैं कि आने वाली संतान एक बेटा होगा। अगर आपका नाभि बटन में कोई भी फ़र्क नहीं पड़ा है, थोड़ा सा आपका बाहर निकला, ज़्यादा नहीं है, तो ये एक लड़की होने का साइन माना जाता है। ऐसी स्थिति में आपने एक बेटी को कंसीव किया है। ये जो लक्षण है दर्शकों बहुत ही सही साबित होते हैं, ये लक्षण काफ़ी हद तक सही साबित होते हैं। 99% आप मान लीजिए कि लड़का होने के ही चांस होते हैं अगर ये लक्षण आपको दिख जाते हैं। जय श्री कृष्णा, राधे राधे। कमेंट बॉक्स में अवश्य ही लिखें।